हेलो फ्रेंड्स, आज हम काले चने से बहुत ही टेस्टी और चटपटी रेसिपी बनाएंगे। I hope आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। जब कभी भी आप लोगों को हल्की फुल्की भूख हो या सुबह शाम कुछ चटपटा सा, कुछ टेस्टी सा, कुछ हेल्दी सा खाने का मन हो तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेसिपी काफ़ी हेल्दी होता है और सेहत के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और बनाने में ये बहुत ही आसान है, बहुत ही झटपट बन जाता है, कोई भी इसमें ज़्यादा ताम झाम नहीं लगती है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने काले चने को 250 ग्राम ले लिया है और इसको हमने ओवरनाइट भिगो कर रख दिया है। यह अच्छे से फूल चुका है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे छः घंटा पहले भी भिगो के रख सकते हैं। छः घंटा में बहुत अच्छे से फूल जाता है। अगर उतना भी आपके पास टाइम नहीं है तो थोड़े से गुनगुने पानी में दो घंटा के लिए आप इसे भिगो के रख सकते हैं। दो घंटा में बहुत आराम से ये फूल जाता है। उसके बाद हम कुकर लेंगे और कुकर में चने को डाल देंगे। पहले हमने अच्छे से इसको धो लिया था, वॉश कर लिया था और उसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और नमक डाल के एक गिलास हमें इसमें पानी डालना है और इन सारे चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लेना है ताकि नमक इसमें मिल जाए और अच्छा सा फ्लेवर आए जब हम इसको पकने के लिए रखें तो। तो उसके बाद ढक्कन बंद करके हमें गैस चूल्हे पे तीन से चार सीटी लगा लेना है। तीन से चार सीटी यहाँ पे हमारा जो है वो हो चुका है। हमने गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको निकाल लिया है और देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा जो है चना जो है वो पक चुका है। देखिए हम एक मसल के भी दिखा रहे हैं कितना सॉफ्ट हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट हुआ है क्योंकि हमने तीन से चार सीटी इसको लगा लिया था। और इसमें जो एक्स्ट्रा पानी जो बचा है इसको हमें फेंकना नहीं है, हमें बस इसका यूज करना है, इसी में हमें अभी रख रख के रखना है। और इसके बाद इसको हमें साइड में रख देना है और फिर उसके बाद हम आगे का स्टेप देख लेंगे। और आप इसे इस स्टेज पे ऐसे भी खा सकते हैं चने को नमक और प्याज के साथ, लेकिन हम इसको थोड़ा सा और चटपटा बनाएंगे। तो गैस चूल्हे पे हम फ्राई पैन रख देंगे और उसमें एक चम्मच के करीब तेल ऐड करेंगे। तेल हमारे यहाँ पे सरसों का तेल है, इससे जो है फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने पतले पतले लंबे स्लाइसेस में काट लिया है। तो प्याज को हमें इसमें डाल के और अच्छे से भून लेना है। हमें ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए, बस उतना ही हमें इसको पका लेना है। उसके बाद हमने तीन से चार इसमें हरी मिर्ची को लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है, इसको हमें इसमें ऐड कर देना है। इससे जो है, इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा इस रेसिपी में आता है। और यहाँ पे हमने टम, दो टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। टमाटर जो हमारा थोड़ा सा खट्टा वाला है, तो आप लोग यहाँ पे देसी टमाटर ही यूज कीजिएगा, वो थोड़े से खट्टे होते हैं।
तो इस स्टेज पे हमें टमाटर को भी इसमें ऐड कर देना है। और देखिए यहाँ पे प्याज जो है हमारा बिल्कुल भी गला नहीं है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है, कच्चापन ख़त्म हुआ है। तो इसी स्टेज पे हमें टमाटर को भी ऐड करना है। उसके बाद हम इसमें नमक ऐड करके और इसको हमें चला लेना है ताकि नमक सभी चीज़ों में अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये इसे हमें ढक के और चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे गलने के लिए हम छोड़ देंगे। और चार से पाँच मिनट के बाद देखिए टमाटर जो हमारा काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुका है, लेकिन हमें जितना चाहिए उतना सॉफ्ट अभी नहीं हुआ है। तो इसे फिर से हमें दो से तीन मिनट के लिए और इसको ढक दे रहे हैं ताकि दो से तीन मिनट के बाद ये अच्छे से और भी कुक हो जाए। तो देखिए यहाँ पे टमाटर जो हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और नीचे तेल जो है देखिए सेपरेट भी हो चुका है, बहुत अच्छे से टमाटर जो हमारा गल चुका है। तो अब हम इसे खुला छोड़ के और चलाते हुए एक मिनट इसे और पका लेंगे और उसके बाद हम इसमें जो उबाल के चने रखे थे उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो चना जो है हम पानी जो उसमें बचा था उसको उसके साथ ही हमें इसमें ऐड करना है, उसको हमें फेंकना नहीं है क्योंकि सारा विटामिन मिनरल तो पानी में ही चला जाता है, तो इस वजह से हमें उसको वेस्ट नहीं करना है। उसके बाद हम इसमें कुछ हल्की फुल्की से मसाले ऐड कर ले रहे हैं, जैसे कि एक चम्मच, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चुटकी मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच हम यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड करेंगे और एक चुटकी हम इसमें आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। अगर आमचूर पाउडर ना हो तो आप यहाँ पे नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। और इसको हमें बहुत अच्छे से चला लेना है और इसके पानी जो है वो ख़त्म होने तक हमें इसको पकाना है। तो अभी हमें इसको हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, लो फ्लेम करके और इसको हमें ढक कर दो से चार मिनट के लिए पका लेना है ताकि जो मसाले हैं वो भी हमारा अच्छे से गल जाए और अच्छे से इसमें कच्चापन वाला स्मेल ना आए, कच्चापन ना लगे। तो यहाँ पे देखिए चार से पाँच मिनट हमने पका लिया है, पानी जो है बिल्कुल खुश्क हो चुका है और मसाले जो है बहुत अच्छे से भुन चुके हैं और ये हमारा चटपटा सा नाश्ता तैयार है। इस नाश्ते को अब हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने प्लेट में सर्व कर लिया है और आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या कोई नमकीन वगैरह के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ भी आप इसे ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। मुरमुरा के साथ भी आप इसे ले सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.